वाहिद कामिल सर, मैं आपके द्वारा ऑडियंस तक अपनी पर्सनल लाइफ शेयर करना चाहता हूँ। तो मैं अपने बारे में बताऊँ तो मैं सिवाय सूर्यवंशी, बैतूल, मध्य प्रदेश का रहने रहवासी हूँ और वर्तमान में इंदौर में मेरी सॉफ्टवेयर कंपनी में मेरी जॉब चल रही है। मैं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ। अभी वर्तमान में मेरी एक surgery हुई है, gender change surgery, जिसमें मेरा जो है फीमेल से मेल में मैं कन्वर्ट हो चुका हूँ। मेरा जो जन्म हुआ था एक फ़ीमेल बॉडी में हुआ था, एक लड़की के शरीर में मेरा जन्म हुआ था और मैं अपने शरीर से बिल्कुल खुश नहीं था। मेरा दिमाग जो था, मेरी आत्मा जो थी, वो लड़कों वाली सोच थी मेरी और मुझे लड़कों जैसे रहना पसंद था। तो काफ़ी मैंने लाइफ में स्ट्रगल किया। उसके बाद मैंने फाइनली डिसीजन लिया कि ये surgery करा लूँ और अब मैं कम्प्लीटली एक लड़की के शरीर मुझे मिल चुका है। और मैं अपनी स्टोरी थोड़ी आपको डिटेल में देना चाहूँगा कि जब मैं फिफ्थ क्लास में था तब थोड़ी बहुत जब मेरे मेरे अंदर समझ आने लगी थी तो मैंने उस समय फिफ्थ और सिक्स्थ क्लास में लड़कियों वाली ड्रेसअप पहनता था। लेकिन जब जैसे जैसे समझ आने लगी मुझे तो मैंने अपने कपड़े चेंज कर लिए। पहले तो लड़कों जैसी ड्रेस पहनना चालू कर दिया, हेयर थोड़े बड़े थे तो मैंने छोटे करने कर लिए। लेकिन उस समय तो चलो ठीक है, समय निकल गया। लेकिन जब मैं ट्वेल्थ क्लास में गया तो ये समस्या मेरे लिए और ज़्यादा बढ़ गई, क्योंकि सोसाइटी का प्रेशर पड़ने लगा। मम्मी पापा घर से मुझे बोलने लगे कि नहीं, अब आप बड़े हो रहे हो, लड़कों जैसे कपड़े छोड़ो और अब लड़कियों जैसा रहना चालू कर दो। तो उस समय तो मुझे इतना ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन होने लगा कि यार मैं जैसा अंदर से फील करता हूँ मैं वैसे कपड़े क्यों नहीं पहन सकता, वैसे क्यों नहीं रह सकता मैं। तो उस समय तो मम्मी पापा का काफ़ी प्रेशर पड़ा सोसाइटी का। तो उस समय मैं एक डिप्रेशन जैसी सिचुएशन में चले गया था। फिर मैंने इंटरनेट पे सर्च किया, फिर मुझे ऐसा पता चला कि gender change जैसी surgery होती है और मैंने नेट से डॉक्टर्स के नंबर निकाले जो surgery करते हैं। तो मैंने दिल्ली के कॉन्टैक्ट नंबर निकाले, मुंबई के निकाले, डॉक्टर से संपर्क किया, मैंने कॉल करके कांटेक्ट किया। तो डॉक्टर, उन्होंने मुझे कुछ ऐसे लोगों से परिचय कराया डॉक्टर ने कि जिनकी surgery हो चुकी है और कम्प्लीटली वो शादी करके अच्छे से अपनी लाइफ जी रहे हैं। तो फिर उसके बाद मुझे बहुत काफ़ी अंदर से कॉन्फिडेंस आ गया और ऐसा लगा कि यार अब भगवान ने मेरे को एक रास्ता दे दिया है नई लाइफ जीने का। और मैंने काफ़ी रिसर्च किया, जिनकी surgery हो चुकी थी उनसे मिला, उनकी लाइफ देखी, शादी करके अच्छे से लाइफ जी रहे हैं, मतलब सक्सेसफुल है surgery, ये चीज़ मुझे पता चल गया। फिर उसके बाद मैंने ये चीज़ घर पे डिस्कस करी, फैमिली वालों ने मुझे बिल्कुल मना कर दिया, नहीं आप ये surgery नहीं कर सकती। उस समय मेरी जॉब भी चालू नहीं थी, पैसे इतने थे नहीं, क्योंकि surgery में काफ़ी ज़्यादा खर्चा आ रहा था। तो उस समय मेरे माइंड में तो आ गया था कि नहीं मुझे surgery कराना है। और उस समय फैमिली को मैंने काफ़ी कन्विंस किया और उन लोगों से भी मिलवाया जिन्हों जिनकी surgery हो चुकी थी। तो मैंने साथ में जॉब भी चालू कर कर दी थी और साथ में फैमिली को कन्विंस करना भी मैंने स्टार्ट कर दिया कि भाई मुझे कराना ही है, मेरी खुशी है इसमें, मैं अगर नहीं कराऊँ, अब मैं, आप मुझे नहीं करने दोगे तो मैं, मेरी लाइफ स्पॉइल हो जाएगी, ये मुझे मालूम था। तो फिर मैंने ये चीज़ें, काफ़ी चीज़ें मतलब एक लंबा समय निकल गया इस चीज़ को लेके, मैंने सेविंग भी चालू कर ली थी कि मुझे कराना है। फिर धीरे धीरे फैमिली को भी ऐसा लगने लगा कि नहीं यार इनकी खुशी है, ये खुश तभी रहेंगे जब ये surgery करा लेंगे। तो फिर कुछ समय बाद फैमिली वाले मान गए कि चलो करा लो surgery, तुम्हारी खुशी है। और मैंने उस समय तक मतलब चार से पाँच साल लिए और मैंने अपनी सेविंग भी कर ली थी इतनी, और कुछ फैमिली से मुझे सपोर्ट मिला। और मैंने फिर दिल्ली से डॉक्टर नरेंद्र कौशिक है ऑलमेक हॉस्पिटल, वहाँ पे जाके surgery कराई है। और मेरी surgery तीन स्टेज में हुई है, जिसमें मुझे लगभग 2020 से मैंने अपनी surgery की प्रोसेस चालू कर करवा ली थी। और उसमें फर्स्ट स्टेज में हार्मोन्स देते हैं और आपकी बॉडी चेकअप होता है, सब चीज़ ओके रहती है। तो फिर वो मतलब आपकी पहली surgery में आ, मतलब ब्रेस्ट रिमूव करते हैं से, और फिर सेकंड स्टेप में वो बॉटम और थर्ड में भी बॉटम ही रहता है, मतलब आपका कम्प्लीटली मेल वाला सेक्शन बना देते हैं। तो आज वर्तमान में मेरी कंप्लीट surgery हो चुकी है और मैं काफ़ी खुश हूँ ये surgery के बाद। और मैंने मेरे लिए एक लड़की भी देख के रखी है, मतलब अभी अभी मेरा मिलना हुआ था उनसे और वो मेडिकल फील्ड में है। और नेक्स्ट ईयर तक मेरा प्लान है कि मैं बहुत जल्दी शादी भी कर लूँ। और जिनसे मिला हूँ उनको मेरी फैमिली से भी मिलवा चुका हूँ मैं, और हम दोनों का प्लान है कि अब नेक्स्ट ईयर हम शादी कर लेंगे दोस्तों। तो ये मेरी लाइफ स्टोरी रही है। इस चीज़ को मैंने इस इस चीज़ में काफ़ी स्ट्रगल भी रहा है मेरा, तो मैंने आपको शॉर्ट में बताई ये चीज़ें, बाकी बस इतना ही था दोस्तों। ठीक है, thank you.